जब हम नॉन लिविंग थिंग्स को as a living thing consider करते हैं, एज अ लिविंग थिंग उनको यूज़ करते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? परसोनिफिकेशन कहा जाता है, ठीक है। तो अगर इसमें हम सबसे पहले बात करें तो परसोनिफिकेशन किसका कर सकते हैं हम? किसी भी प्लेस के नाम का कर सकते हैं। किसी भी प्लेस के नाम का क्या कर सकते हैं हम लोग? परसोनिफिकेशन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखूं Delhi is problem, Delhi is problem, तो मैंने क्या बोला कि जब हम किसी भी चीज़ को इंसान का दर्जा देते हैं, तो मुझे ये बताओ क्या अगर मैंने लिखा दिल्ली इज़ प्रॉब्लम तो दिल्ली की प्रॉब्लम होगी या दिल्ली के लोगों की प्रॉब्लम होगी? बिल्कुल दिल्ली के लोगों की प्रॉब्लम होगी। तो ऐसी कोई भी चीज़, ऐसी कोई भी चीज़ जिसको हम पर्सन से रिलेट कर पा रहे हैं, पर्सन से रिलेट कर पा रहे हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं कि हमने उसका क्या कर दिया, पर्सोनिफिकेशन कर दिया। तो यहाँ पे दिल्ली की प्रॉब्लम नहीं है, दिल्ली के लोगों की प्रॉब्लम है। ऐसे ही अगर मैं आपको बोलूँ कि इंडियाज कंडीशन।